हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज हम देखेंगे CBAC class 10 SST civics का chapter 7 outcomes of democracy का mind map आप लोग में से कई लोग mind map के बारे में जानते होंगे mind map में दोस्तों पूरे chapter को एक single page में represent किया जाता है इसमें chapter के सारे important points और topics लिखे हुए होते हैं जो कि एक clue की तरह काम करते हैं जिसको देखकर पुरे chapter का summary और revision एक page को ही देखने से हो जाता है तो हमें इस page को जरूर से जरूर याद कर लेना चाहिए ताकि हमें पुरा का पुरा chapter ही याद हो सके तो चलिए इस mind map को देखते हैं अब इस mind map को जरूर अपने copy में नोट कर ले मैं इसके सारे एक एक parts को जुम करके दिखा देता हूँ तो यह था दोस्तों mind map उमीद है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो यह वीडियो को जरूर से जरूर लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाली सब्सक्राइब करके नोटिफीकेंसैन बेलब को दबाएं ताकि आप आने वली वीडियो को सब्स पहले देख सकेंगे तो मिलते हैं अगले वीडियो में झाल